हेलो एवरीवन, chataka rasoi में आज हम बनाएंगे समर स्पेशल बहुत ही रिफ्रेशिंग सा एक drink जो कि आप सभी को बहुत पसंद आएगा। इसमें जाएंगे कुछ फ्रूट्स और कुछ बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग सी चीज़ें जो कि बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद होती हैं। तो इस drink को आप समर में ज़रूर ट्राई करिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ लेंगे आम। गर्मियों में आम का हम कुछ भी बना लें बहुत टेस्टी लगता है। तो मैंने सबसे पहले यहाँ कुछ आम मोटे-मोटे क्यूब्स में कट किया और कुछ को बहुत छोटे-छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। अब सबसे पहले हमने लिया है जो ब्लेंडर का जार होता है वो लिया है और उसमें हमने ये जो मोटे वाले आम के क्यूब्स कट किए थे वो इसमें डाल दिए हैं। और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे दूध। तो जितना आपका shake है उसके हिसाब से आप इसमें ऐड कर दीजिए मिल्क। फिर इसमें हमने डाल दी है शक्कर। तो मैंने तो यहाँ ढाई चम्मच शक्कर ऐड की है और इसके साथ में हमने डाला है वनीला आइसक्रीम। तो वनीला आइसक्रीम जो है इसके साथ आम के साथ बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती है और बच्चों की तो आइसक्रीम फेवरेट होती है। तो आम और वनीला का जो फ्लेवर होता है ना वो मिक्स होके बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। और अब हम इसे अच्छे से ब्लेंड करेंगे, एकदम स्मूथ और क्रीमी सा एकदम ये बढ़िया सा drink बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप ना इसको एकदम बढ़िया तरीके से ब्लेंड कर लीजिए और बहुत जल्दी से ये तैयार हो जाता है बनकर। ये देखिए कितना क्रीमी सा हमारा ये drink बनकर तैयार है। अब हमें इसे जो सर्व करना है ना वो सबसे मेन है, कैसे हम इसे सर्व करेंगे। तो सर्व करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ ग्लासेस में नीचे जो mango के छोटे वाले क्यूब्स कट किए थे वो डाल दिए हैं और अब इसके ऊपर हमने डाल दिया है आइस क्यूब, क्योंकि थोड़ा ठंडा भी होना चाहिए, समर स्पेशल drink है तो ठंडा नहीं होगा तो मज़ा नहीं आएगा। अब हमने लगभग पौन ग्लास वो जो drink तैयार किया था उससे इसे फिल कर दिया है। अब इसके ऊपर हम दोबारा से डालेंगे वनीला आइसक्रीम। तो आप चाहें तो इसके साथ ना बटर स्कॉच वाली आइसक्रीम जो आती है वो भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी mango के साथ बहुत अच्छा फ्लेवर देती है। तो आइसक्रीम की एक लेयर डाल दी है हमने इन सभी ग्लासेस में। उसके ऊपर फिर थोड़ा सा जो drink हमने तैयार किया था वो डाल देंगे। फिर से एक बार हम जो बारीक वाले आम के क्यूब्स थे वो डाल देंगे सारे ग्लासेस में। फिर थोड़ी सी टूटी फ्रूटी जो आती है, मेरे पास रेड और ग्रीन दो कलर्स में थे तो मैंने दोनों कलर्स में डाल दिए हैं। और थोड़ा सा डाला है मैंने इसमें चोको सिरप। तो ये देखिए चोको सिरप डालने के बाद इस पर टूटी फ्रूटी डाल दिया है ग्रीन और रेड। टूटी फ्रूटी ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं।
पर इन सभी चीज़ों के साथ आप इस drink को बनाएंगे और किसी के सामने सर्व भी करेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा इस drink को एक बार इसी तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि बीच-बीच में जो mango के छोटे-छोटे क्यूब्स हैं, आइसक्रीम का फ्लेवर है, चॉकलेट का फ्लेवर है, ये सारे फ्लेवर्स जब अलग-अलग हमारे मुंह में आकर बहुत अच्छा सा टेस्ट देते हैं तो बहुत ही बढ़िया लगता है।